Welcome again my friends and dear student, myself Mahendra Devanda. आज हम बात करने वाले हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम के बारे में, यानी उत्सर्जन तंत्र के बारे में। इस पार्ट में हम बात करेंगे excretion क्या होता है, यानी उत्सर्जन क्या होता है, types of animals on the basis of excretory products. Excretory product के आधार पर, यानी उत्सर्जी प्रोडक्ट के आधार पर टाइप्स ऑफ एनिमल कितने प्रकार के होते हैं। एक्सक्रीटरी ऑर्गन, उत्सर्जन के लिए कौन-कौन से अंग पाए जाते हैं, इनके बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि excretion क्या होता है। Excretion यानी उत्सर्जन, जिसको हिंदी में कह रहे हैं, excretion is a process of removal of metabolic waste from an organism और सेल। एक सेल, एक कोशिका या एक जीव के द्वारा मेटाबॉलिक जो उपापचयी क्रियाओं के उपरांत जो अपशिष्ट पदार्थ बनता है उसका शरीर या जीव के द्वारा बाहर करना excretion कहलाता है। यानी एक तरह की excretion एक प्रक्रिया है जिससे जो मेटाबॉलिक जो वेस्ट बनता है उसको बॉडी के बाहर, शरीर के बाहर किया जाता है या एक सेल के बाहर किया जाता है। सेल का यहाँ संदर्भ ये है कि कुछ जीव ऐसे भी होते हैं जो कि एक ही सेल रखते हैं, जैसे कि प्रोटोजोन्स में हम जानते हैं। अब ये है कि एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या-क्या हो सकते हैं, यानी उत्सर्जी पदार्थ क्या-क्या हो सकते हैं। उसमें हम जानते हैं जैसे कि अमोनिया है, वो एक उत्सर्जी पदार्थ हो सकता है। यूरिया, यूरिक एसिड, ये नाइट्रोजनी वेस्ट हैं जो कि नाइट्रोजनिक मेटाबॉलिज्म के उपरांत ये बनते हैं, जिसमें अमोनिया, यूरिया और यूरिक एसिड। इसके अलावा कार्बन डाइऑक्साइड भी है, वाटर भी इनके साथ में एक्चुअली रिमूव होता है excretion के समय, क्योंकि वाटर वैसे तो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट नहीं होता है, लेकिन चूँकि ये जितने भी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट हैं उनको निकालने के लिए हमें पानी की आवश्यकता पड़ती है, बिना पानी के ये शरीर से बाहर नहीं निकल पाएंगे, तो वाटर भी यहाँ पर एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट के रूप में बाहर निकलता है। इसके अलावा आयंस जैसे कि sodium, potassium, chloride, phosphate, sulphate, ये सब जो पदार्थ हैं ये शरीर से बाहर किए जाते हैं for due to metabolic activity. और इनका जो निर्माण होता है मेटाबॉलिक एक्टिविटी के द्वारा इनका निर्माण होता है और इन्हें शरीर से बाहर किया जाता है। अब यहाँ पर हमें समझना है कि excretion जो है वो मेटाबॉलिक वेस्ट है जो सेल के द्वारा बनाया जाता है। एक हम जो सोचते हैं फिशेस के बारे में, जो विस्टा होती है उसके बारे में, विस्टा एक्चुअली यानी जो फेसेस जो होता है, जो हमारा अनडाइजेस्टेड फूड होता है एक्चुअली, वो उसको हम एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट नहीं कहेंगे, वो एक्चुअली अनडाइजेस्टेड फूड होता है, यानी बिना पचा हुआ भोजन जिसको हम एनएस के थ्रू बाहर कर देते हैं बॉडी के। तो हमें ये ध्यान रखना है कि जब भी हम excretion की बात करें तो उसमें मेटाबॉलिक जो वेस्ट है, जो, जो कि मोस्टली नाइट्रोजनी वेस्ट होते हैं, उनको शरीर से बाहर किया जाता है। These substance, कौन से substance? Excretory product Have to be removed totally और पार्शली, यानी ये या तो पूरी तरह से शरीर से बाहर किया जाएगा या इनको पार्शली यानी कुछ मात्रा इनकी रख ली जाती है और अधिकांश मात्रा इनकी बाहर कर दी जाती है। एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट के रूप में जैसे कि अमोनिया, यूरिया और uric acid are the major form of nitrogen waste excreted by animals. जीवों के द्वारा जो सबसे ज़्यादा यानी मेजर जिसकी फॉर्म है एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट के रूप में, उसमें अमोनिया है, यूरिया है और यूरिक एसिड है, जो कि वास्तव में नाइट्रोजनी वेस्ट होते हैं। ये बात हुई excretion के बारे में। अब हम समझते हैं एक्सक्रीटरी जो प्रोडक्ट हैं उसके आधार पर हमने जीवों को डिवाइड किया है, टाइप्स किया है, यानी टाइप ऑफ एनिमल्स, जीवों का प्रकार on the basis of excretory product. Excretory product के आधार पर हमने जीवों को विभाजित किया है। तो ये जीव किस किस प्रकार के होंगे? पहला प्रकार है Ammonotelic. देखो नाम से समझ में आ रहा है अमोनो, अमोनो का मतलब हो गया अमोनिया का जो उत्सर्जन करते हैं उन्हें Ammonotelic कहते हैं। यानी animals that excrete their nitrogen waste in form of ammonia, यानी जो नाइट्रोजनी वेस्ट अमोनिया के रूप में जो जीव उत्सर्जित करते हैं उनको हम, उन जीवों को हम Ammonotelic कहते हैं। Ammonia is a highly soluble in water, ये हम जानते हैं कि अमोनिया पानी में ईजिली डिसॉल्व हो जाती है, घुल जाती है, एंड मोर टॉक्सिक सब्सटेंस, और ये भी हम जानते हैं कि जो अमोनिया होती है वो एक टॉक्सिक सब्सटेंसेस होता है, एक जहरीले पदार्थ के रूप में शरीर में रहती है। तो इसको अगर जैसे ही अमोनिया का निर्माण होता है तो इसको शरीर से बाहर करना पड़ता है। So required more water during excretion, क्योंकि ये टॉक्सिक होती है, सो टॉक्सिक होने के कारण इसको जब बॉडी से बाहर किया जाएगा यानी शरीर से बाहर किया जाएगा तो पानी की अधिक मात्रा की आवश्यकता होगी। 400 to 500 ml of water is needed for excretion of 1 gram of ammonia. एक ग्राम, सिर्फ एक ग्राम अमोनिया को बाहर करने के लिए लगभग 400 से 500 ml water की आवश्यकता पड़ती है। अब Ammonotelic के उदाहरण कौन-कौन से हैं उसके एग्जाम्पल हम देख लेते हैं, उदाहरण देख लेते हैं, जिसमें कि फाइलम प्रोटोजोआ के जितने भी एनिमल्स हैं वो सब Ammonotelic होते हैं। पोरीफेरेंस जो होते हैं वो भी Ammonotelic होते हैं। Cnidarians, platyhelminthes, aquatic insect, crustaceans, echinoderms and many bony fishes. ये ध्यान रखेंगे जो अधिकांश बोनी मछलियाँ होती हैं वो Ammonotelic होते हैं। इसके अलावा एक्वेटिक एम्फीबियंस जो पानी में, जो पूर्णतया पानी में रह रहे हैं वो Ammonotelic होते हैं।
एक्वेटिक एम्फीबियंस में जैसे कि जो मेंढक का जो टेडपोल लार्वा है वो Ammonotelic होता है। ये है टेडपोल लार्वा जो कि मेंढक का लार्वा होता है। ये क्योंकि ये पूर्णतया पानी में ही रहता है तो ये क्योंकि excretion के लिए इसको पानी की आवश्यकता पड़ती है, ज़्यादा मात्रा में पानी की आवश्यकता पड़ती है, सो ये Ammonotelic होते हैं। आप इस तरह भी इनको याद कर सकते हैं जो कि मोस्टली पानी में रह रहे हैं, अधिकांश जो पानी में रह रहे हैं वो एनिमल्स पूर्णतया Ammonotelic होते हैं। कुछ ही एनिमल्स ऐसे हैं जो कि यूरिया का वो सिक्रीशन करेंगे, उनको भी हम जानेंगे। लेकिन जैसे ही आपको ये पता चले कि जो एनिमल्स जिसका हैबिटाट एक्वेटिक है, जो पानी में रह रहा है, वो अधिकांश उनमें से Ammonotelic होते हैं। अब हम बात करते हैं Ureotelic के बारे में। Ureotelic यानी जो कि यूरिया का सिक्रीशन करते हैं, यूरिया को एक्सक्रीटरी पदार्थ के रूप में बाहर करते हैं। Excretion ऑफ यूरिया, ये यूरिया का फॉर्मूला है, इसको इस तरह भी लिख सकते हैं आप चाहें तो। ये यूरिया का फॉर्मूला है, यानी यूरिया जो ऐसे एनिमल जो कि उत्सर्जी पदार्थ के रूप में यूरिया को उत्सर्जित करते हैं Ureotelic कहलाते हैं। Urea is less toxic component than ammonia. अगर हम अमोनिया से इसको कंपेयर करें यूरिया को, तो यूरिया कम विषैला है अमोनिया की तुलना में। सो क्या होगा, इसको सिक्रेट करने के लिए कम पानी की आवश्यकता होगी। Means 50 to 100 M L water require for excretion of 1 gram of nitrogen, यानी 1 ग्राम यूरिया को उत्सर्जित, क्योंकि यहाँ पर नाइट्रोजनी ये अपशिष्ट पदार्थ है, नाइट्रोजनी का मतलब यहाँ पर क्या हुआ, यूरिया, यानी 1 ग्राम यूरिया को एक्सक्रीट करने के लिए हमें लगभग 50 से 100 एम एल पानी की आवश्यकता होती है। इसके उदाहरण की बात करें तो कार्टिलेजिनस जो फिशेज होती है, अधिकांश जो कार्टिलेजिनस फिशेज होती हैं वो है जैसे जिनको हम कॉन्ड्रिक्थीज मछलियाँ कहते हैं, कॉन्ड्रिक्थीज फिशेज कहते हैं, वो Ureotelic होती है। हालांकि उनमें T M A O tri methyl ammonium oxide का भी सिक्रीशन होता है, लेकिन उसकी मात्रा कम भी हो, बहुत कम होती है। इसके अलावा फ्यू बोनी फिशेज, बहुत ही कम बोनी फिशेज हैं उनके द्वारा, जिनको हम ऑस्टिक्थीज मछलियाँ कहते हैं, उनके द्वारा भी यूरिया का सिक्रीशन किया जाता है। एडल्ट एम्फीबियंस जिसमें फ्रॉग शामिल है, हालांकि वो कुछ बहुत ही कम मात्रा में अमोनिया का भी सिक्रीशन करेंगे, लेकिन अधिकांश जो सिक्रीशन होगा वो यूरिया का सिक्रीशन होगा। इसके अलावा मैमल्स जिसमें हम खुद शामिल हैं, हम Ureotelic हैं। यहाँ पर ये कार्टिलेजिनस जो फिशेस होती है ये Ureotelic होती है, जो एडल्ट फ्रॉग है वो Ureotelic होता है। और इस डायग्राम में आप विभिन्न प्रकार के मैमल्स देख रहे हैं, ये सब मैमल्स जो क्लास मेमेलिया में जितने भी जीव शामिल हैं वो सब यूरिया का सिक्रीशन करते हैं। अब हम थर्ड कैटेगरी की बात करते हैं, यूरिको Uricotelic. Uricotelic का मतलब हो गया यूरिक एसिड का।
और यूरिक एसिड सबसे कम टॉक्सिक पदार्थ होता है इन तीनों में। अमोनिया और अगर यूरिया से कंपेयर करें तो यूरिक जो एसिड होता है बहुत ही कम टॉक्सिक पदार्थ होता है। और आपको इस, इसको इस तरह से भी ध्यान रख सकते हैं, यूरिक एसिड के सिक्रीशन के लिए बहुत ही कम पानी की आवश्यकता पड़ती है। सो, ये उन एनिमल्स में पाया जाएगा जहाँ पर पानी कम है, जो बिल्कुल सूखे आवास में रहने के लिए पूर्णतः अनुकूलित होते हैं। पढ़ते हैं इसके बारे में क्या है। Excrete nitrogeny waste as an uric acid. ये एक्स जो नाइट्रोजनी वेस्ट है उसको यूरिक एसिड के रूप में सिक्रीट करते हैं, बाहर करते हैं। और यूरिक एसिड सिक्रीट करने के लिए require minimum loss of water, बहुत ही कम पानी की आवश्यकता पड़ती है। यूरिक एसिड लो टॉक्सिसिटी, यानी यूरिक एसिड एक्चुअली बहुत ही कम विषालु होता है। And low solubility in water, और बहुत ही कम डिजोल्व हो सकता है पानी में। Allowed it to be concentrated into small volume of pasty white suspension, और यह इसको एक्सक्रीट करने के लिए बहुत ही कम मात्रा में, बहुत ही स्मॉल वॉल्यूम में हमें पानी की आवश्यकता पड़ती है। और ये एक वाइट यानी सफ़ेद कलर का एक पेस्ट के रूप में बॉडी से बाहर किया जाता है। जैसे कि आप बर्ड्स का जो एक्सक्रीटरी पदार्थ है उसको देखते होंगे तो वो वाइट कलर का आपको दिखाई देता है। इस, इसके एग्जाम्पल हैं जैसे कि reptiles. Reptiles actually dry area में रहने के लिए अनुकूलित होते हैं, जैसे कि लिजार्ड इसमें एग्जांपल है। स्नेक जो होते हैं वो यूरिकोटेलिक होते हैं, यानी यूरिक एसिड का सिक्रीशन कर रहे हैं। बर्ड्स जो होते हैं वो यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। लैंड जो स्नेल होते हैं, snail actually phylum Arthropoda sorry phylum Mollusca में आता है। फाइलम इन्वर्टिब्रेट है एक, मोलस्का में शामिल है और इसको गैस्ट्रोपोडा में रखते हैं। यानी ये जो स्नेल है ये यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। इसके अलावा जो इंसेक्ट होते हैं, और इन इंसेक्ट मोस्टली जो टेरेस्ट्रियल जो इंसेक्ट इंसेक्ट होते हैं, जो स्थल आवास पर जो रहने के लिए जो कीड़े होते हैं वो यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। लेकिन एक्वेटिक जब हम इंसेक्ट की बात करते हैं तो वो Ammonotelic होते हैं और कुछ उनमें Ureotelic भी होते हैं। यहाँ पर ये रेप्टाइल्स के अलग अलग एग्जाम्पल दिखाए गए हैं, जैसे कि लिजार्ड है, ये लिजार्ड है, ये स्नेक जो है ये यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। और बर्ड को आपने देखा ही होगा, इनके एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट ये थोड़ा वाइट कलर का दिखाई देता है। Terrestrial adaptation necessitate the production of lesser toxic nitrogen waste like urea and uric acid for the conservation of water. यानी जो टेरेस्ट्रियल अडप्टेशन होता है, जैसे जैसे हम यूँ भी कह सकते हैं कि पानी से हम स्थल भाग की तरफ जाते हैं, यानी पानी वाले जीव जब हम इनको इवोल्यूशन में देखें तो जो पानी से जो स्थल भाग की तरफ जाते हैं तो उनमें जो नाइट्रोजनी जो वेस्ट होता है उसका जो पानी के साथ में डिज़ोल्व करने की जो कैपेसिटी होती है वो कम होती जाती है। मीन्स जो लेस टॉक्सिक पदार्थ में कन्वर्ट हो जाते हैं। जैसे पानी में रहने वाले जो जीव होते हैं वो अमोनिया का सिक्रीशन करते हैं, लेकिन जो धरती पे पूर्णतया पूर्णतया स्थल भाग पर नहीं, कुछ पानी भी कंज्यूम करते हैं, जैसे जिनमें हम लोग भी शामिल हैं, वो यूरिया सिक्रीशन करते हैं और बिल्कुल जो ड्राई एरिया में रहते हैं वो यूरिक एसिड का सिक्रीशन करते हैं। इन सब के अलावा कुछ और भी प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि ग्वेनिन, और ग्वेनिन का जो सिक्रीशन होता है वो स्पाइडर्स के द्वारा किया जाता है, जो मकड़ियाँ होती हैं उनके द्वारा ये सिक्रीट किया जाता है। इसके अलावा प्यूरिन्स हैं, जेंथिन है और हाइपोजेंथिन का सिक्रीशन भी किया जाता है। ये कुछ अलग अलग एनिमल्स के द्वारा सिक्रीशन किया जाता है। अब हम समझते हैं एक्सक्रीटरी ऑर्गन, यानी उत्सर्जन के लिए जीवों में क्या-क्या ऑर्गन्स पाए जाते हैं, कौन-कौन से अंग पाए जा रहे हैं। तो उनमें सबसे पहले हम देखते हैं कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जिसको शॉर्ट में सीवी भी कह देते हैं, जिसको हम कहें संकुचनशील रिक्तिका। संकुचनशील रिक्तिका यह निम्न कोश, निम्न जो जीव होते हैं, जो यूनिसेलुलर जीव होते हैं, उनमें ये हमें देखने को मिलती है, जिस, जिसमें शामिल है प्रोटोजोन्स। ये क्या करती है, जो कॉन्ट्रैक्टाइल जो वैक्यूल है, that is the regulate the quantity of water inside a cell. ये मोस्टली जो पानी होता है एक कोशिका में उसको रेगुलेट करने का काम करती है। हालांकि पानी के साथ में जो इसके एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट हैं उनको भी बाहर किया जाता है। उदाहरण के रूप में प्रोटोजोन्स में आप जानते हैं, जैसे कि यहाँ पर पैरामीशियम आपको दिखाया गया है। पैरामीशियम, पैरामीशियम में दो, एक यहाँ पर है और दूसरी कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल यहाँ पर है। आप देख रहे हैं ये इसमें फूली हुई है और इसमें से जो पानी कंटेंट था और इसमें जो नाइट्रोजनी जो वेस्ट था उसको बॉडी से बाहर कर दिया जाता है। जैसे कि और हम बात करें जो फ्रेश वाटर जो अमीबा होते हैं, फ्रेश वाटर जो अमीबा हैं यानी जो फ्रेश वाटर पानी में जो पाए जा रहे हैं उनमें भी कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल पाई जाती है। इन सब के अलावा कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल के अलावा है जनरल बॉडी सरफेस, यानी शरीर की जो सतह होती है उनके जो बाहरी जो सतह है उसके द्वारा भी excretion किया जाता है, यानी जो नाइट्रोजनी जो वेस्ट हैं उनको बाहर किया जाता है, जिसमें फाइलम सिलेंट्रेट्स और फाइलम पोरीफेरेंस के जो जीव होते हैं उनमें इसी तरह से वो जनरल बॉडी सरफेस के द्वारा excretion किया जाता है। नेक्स्ट है प्रोटोनेफ्रिडिया, जिसमें हम ध्यान से देखें तो उसमें फ्लेम सेल्स पाई जाती है, वास्तव में उनके द्वारा सिक्रीशन किया जाता है।
Protonephridia are primary concentrate with the ion and fluid volume regulation. ये आयनों का और जो पानी का है यानी जो फ्लूइड पाया जा रहा है उसका वॉल्यूम रेगुलेशन करने का काम करती है, यानी हम यूँ कहें कि ओस्मो रेगुलेशन करने का कार्य कर रही है। और ओस्मो रेगुलेशन वास्तव में एक प्रकार से एक्सक्रीटरी excretion से ही संबंधित होता है, क्योंकि जो अधिक आयन होते हैं उनको शरीर से बाहर कर दिया जाता है, शरीर की ऑस्मोलरिटी को बनाए रखते हैं। इसमें जो प्रोटोनेफ्रिडिया के द्वारा जिन जीवों में उत्सर्जन किया जाता है उनमें शामिल हैं प्लेटीहेलमिन्थीस, यानी जो फ्लैटवर्म, ये फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीस है जिनको सामान्यतः हम फ्लैटवर्म कहते हैं, जिसमें उदाहरण के रूप में आप प्लेनेरिया भी याद रख सकते हैं। इसके अलावा माइनर फाइलम में रोटीफेरेंस है, कुछ एनालिड्स ऐसे होते हैं जिनके में प्रोटोनेफ्रिडिया यानी फ्लेम सेल्स पाई जाती है। सिफेलोकोडेट्स में जो कि कोडेटा का एक सब फाइलम है जिसमें एम्फियोक्सस शामिल है, उनमें भी प्रोटोनेफ्रिडिया या आपको फ्लेम सेल्स देखने को मिलती है। डायग्राम में भी आप देख सकते हैं, यहाँ इस प्लेनेरिया में आपको प्रोटोनेफ्रिडिया यहाँ पर ब्रांच फॉर्म में बॉडी के पूरे पार्ट में आपको येलो कलर में दोनों तरफ इस तरह से दिखाई दे रही है। ये वास्तव में इसको जूम करके देखें तो ये जो ट्यूब है इसके साथ में एक फ्लेम बल्ब के समान है, एक जलती हुई लो के समान हमें दिखाई देता है। इस तरह से हमें दिखाई देता है क्योंकि इसमें सीलिया पाए जाते हैं। ये बात हुई प्रोटोनेफ्रिडिया की। नेक्स्ट है रेनेट सेल। रेनेट सेल भी एक तरह का मॉडिफिकेशन ही है। ये एच शेप एक्सक्रीटरी ऑर्गन कहलाता है क्योंकि इसका आकार देखेंगे ये इंग्लिश के लेटर जो एच है उसके समान होता है और ये पाया जाता है रेनेट जो सेल्स है excretion के रूप में एस्केरिस में पाई जाती है। एस्केरिस जो कि फाइलम एस्केलमंतीज का एक सदस्य है। नेक्स्ट हम समझते हैं नेफ्रिडिया के द्वारा किन जीवों में उत्सर्जन होता है, यानी एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में यहाँ पर नेफ्रिडिया है। Nephridia help to remove nitrogen waste and maintain a fluid and ionic balance. ये जो भी नाइट्रोजनी वेस्ट है और फ्लूइड, इन सब का काम यही है कि ऑस्मो रेगुलेशन, आयनों को बैलेंस करना और अधिक मात्रा में जो भी चीज़ें होती हैं उनको बॉडी से बाहर करने का होता है। तो नेफ्रिडिया अधिकांश जो एनालिड्स होते हैं जिसमें अर्थवर्म शामिल है, यानी जो हमारा केचुआ है उस वो इसी में शामिल है, एनालिड्स में शामिल है, और इनके द्वारा इनमें नेफ्रिडिया पाया जाता है उत्सर्जन के रूप में। नेक्स्ट है मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स। मेलपीजियन की जो नलिकाएं होती हैं वो पाई जाती हैं। ये पाई जाती है इंसेक्ट में, यानी जो कीड़े होते हैं उनमें पाई जाती है। The removal of nitrogen waste and osmoregulation, जो नाइट्रोजनी वेस्ट और ऑस्मो रेगुलेशन का जो कार्य होता है वो मेलपीजियन ट्यूब्यूल्स के द्वारा होता है।
नेक्स्ट है कोक्सल ग्लैंड। यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं आप, मेलपीजियन जो ट्यूब्यूल है ये आपको इस तरह की दिखाई देती है। ये ट्यूब्यूल ट्यूब के समान है, इसलिए इसको नाम दिया गया है। ये कीटों में पाई जाती है। कोक्सल ग्लैंड जो कि आपको यहाँ डायग्राम में दिखाई दे रही है, ये पाई जाती है स्पाइडर में और स्कॉर्पियन में। excretion के लिए ये अंग पाए जा रहे हैं, ये ग्लैंड पाई जा रही है। Antennal glands, green glands, antennal glands को हम ग्रीन ग्लैंड भी कह रहे हैं। परफॉर्म द एक्सक्रीटरी फंक्शन, जो कि excretion का काम कर रही है। और यह है क्रस्टेशियन। क्रस्टेशियन एक आर्थ्रोपोडा के अंतर्गत शामिल ग्रुप है जिसमें कि प्रॉन शामिल है, यानी जो पेलिमोन है, झींगा है, उसको इसमें शामिल किया गया है। यानी झींगा में उत्सर्जन के लिए एंटीनल ग्लैंड और ग्रीन ग्लैंड पाई जाती है। नेक्स्ट है गिल्स। गिल्स यानी जो गलफड़े होते हैं, और गिल्स किन में पाए जा रहे हैं? मोस्टली ये पाए जाते हैं जो एक्वेटिक हैबिटाट में रहते हैं, जिनमें मछलियाँ शामिल हैं। गिल्स क्या करते हैं? Water pass through the gills and fish excrete large amount of excretory product. क्योंकि फिश आप देखें भी होंगे, मुंह से वो पानी अंदर लेती है और गिल्स के थ्रू होते हुए पानी को बाहर कर देती है। तो इसके ऊपर से जब पानी जाता है तो गिल्स वहाँ पर जो उसके गिल्स में एक्चुअली हाई ब्लड की सप्लाई होती है, ज़्यादा ब्लड सप्लाई होने से ब्लड में जो भी सी ओ टू कंटेंट रहता है उसको बाय डिफ्यूजन, बाय डिफ्यूजन उसकी बॉडी से वाटर में डिजोल्व होते हुए बाहर कर दिया जाता है। यानी गिल्स यहाँ पर जो गलफड़े होते हैं वो एक एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में कार्य करते हैं। इसके अलावा सबसे वेल नोन एग्जांपल आप जानते ही हैं किडनी। किडनी जिनको वृक्क कहते हैं, और ये जो कोडेट्स होते हैं उन सभी में ये उत्सर्जन का काम करते हैं। यहाँ पर ये किडनी दिखाई गई है, दो किडनी पाई जाती है। लीवर भी उत्सर्जी अंग के रूप में कार्य करता है, क्योंकि हमारी बॉडी में जितना भी डिटॉक्सीफाई होकर जो केमिकल्स बनते हैं वो सब बाद में जाकर उससे लीवर से यानी शरीर से बाहर ही निकालना उनका काम होता है। The liver detoxify and break down of chemicals, poison and other toxic that enter the body. So the liver also produce biles. यानी हालांकि ये सब सिग्निफिकेंस है हमारी बॉडी के लिए, लेकिन जो भी बचे हुए जो प्रोडक्ट होते हैं उनको लीवर बाहर कर देता है। जैसे कि बाइल जो होता है अगर एक्सेस मात्रा में बॉडी में अगर इकट्ठा होने लग जाएगा तो पीलिया हो जाएगा, जॉन्डिस हो जाएगा। तो इनको शरीर से बाहर करने का काम भी लीवर इनको कई पदार्थों को डिटॉक्सीफाई कर रहा है, तो एक एक्सक्रीटिव ऑर्गन के रूप में कार्य कर रहा है। ये लीवर का यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं, ये लीवर दिखाया गया है, ये लीवर है। नेक्स्ट है intestine, to eliminate undigested solid waste and water. इसमें हम ये हालांकि इसको नाइट्रोजनी वेस्ट नहीं कहते हैं, ये सिंपल एक वेस्ट है जो कि अनडाइजेस्टेड एक्चुअली सॉलिड वेस्ट है, और इसमें वाटर भी पाया जाता है, जिसको इंटेस्टाइन के द्वारा जो आहार नाल होती है उसके द्वारा शरीर के बाहर बाहर निकाला जाता है। स्किन भी हमारे शरीर में सॉल्ट और वाटर को बाहर करती है, यानी ऑस्मो रेगुलेशन का कार्य कर रही है।
स्किन भी काम करती है। इसके अलावा जो लंग्स होते हैं वो भी एक्सक्रीटरी ऑर्गन के रूप में कार्य करते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि फेफड़े वो स्थान होते हैं, वो भा वो हिस्सा है जहाँ पर O2 और CO2 का एक्सचेंज होता है, यानी बॉडी से बाहर CO2 को निकाला जाता है, क्योंकि अधिक मात्रा में CO2 हमारे शरीर के लिए ठीक नहीं है, सेहत के लिए ठीक नहीं होता है। तो ये बात हुई एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स के रूप में बात कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन कौन-कौन से पाए जाते हैं। उम्मीद है आपको ये दोनों कंटेंट समझ में आए होंगे। Thank you.